श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, कैसे हो? आशा करते हैं कि आप सब स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे। दोस्तों, सप्ताह का हर दिन किसी न किसी देवताओं को प्रिय होता है। इसी तरह शनिवार का दिन न्याय के देवता शनिदेव को प्रिय होता है। दोस्तों, शास्त्रों के अनुसार शनिवार का दिन यानी कि शनिदेव को न्यायाधीश भी कहा गया है, जिसका अर्थ है न्याय करने वाला। मान्यता है कि मनुष्यों को उनके बुरे कर्मों का फल शनिदेव ही देते हैं। कहते हैं कि अगर शनिदेव फल शनिदेव किसी पर प्रसन्न हो जाते हैं तो उनका जीवन सुख समृद्धि से भर देते हैं, लेकिन अगर वे किसी पर नाराज हो गए तो राजा को भी रंक बना देते हैं, यानी कि राजा को भी रंक बनाने में बर नहीं लगती है। दोस्तों, शनिवार के दिन आप लोग कुछ हमारे पूज्य गुरुदेव की कथा से बताए गए इस दिव्य उपायों को करने से आपके सभी दुख दर्दों को आप दूर कर सकते हो। आपके जीवन में कठिन से कठिन आ रही बाधाओं को आप लोग दूर कर सकते हो। आपका कोई भी कार्य जो कि कई दिनों से नहीं बन पा रहा है, उस कार्य को आप लोग यह उपाय करके जड़ से संपन्न कर सकते हो। दोस्तों, आप लोगों के लिए बहुत ही कारगर सिद्ध है आज क्या है वीडियो। दोस्तों, आप लोगों को ज़्यादा कुछ नहीं करना है, बस शनिवार की रात्रि में आप लोगों को आठ धनिया के दाने लेने हैं और उसी के साथ साथ आप लोगों को एक काले रंग का कपड़ा लेना है। जी हाँ दोस्तों, कहा जाता है कि शास्त्रों के अनुसार कि काले रंग का वस्त्र या काले रंग की चीज़ें शनिदेव को अति प्रिय होती हैं, इसीलिए आप लोगों को रात्रि में धनिया के साथ साथ एक काला कपड़ा लेना है और उन आठ धनिया के दानों को उस काले कपड़े में बांध लेना है और पोटली बना लेनी है। फिर आप लोगों को अपने घर के गंगा जल में से उस पोटली पर गंगा जल छिड़कना है और उस पोटली पर एक हल्दी का टीका लगाकर आपके घर के सामने कहीं भी मिट्टी हो तो वहां पर गाड़ देना है। इसे बहुत ही शुभ माना जाता है। कहा जाता है कि जिस घर के सामने वह पोटली गड़ती है उस घर में कभी किसी भी प्रकार का दुख दर्द नहीं आता है और उस घर में हमेशा सुख शांति रहती है और धन का वैभव बना रहता है। दोस्तों, अगर आप लोग यह कार्य करते हो तो आपको भी बहुत लाभ प्राप्त होगा, इसलिए यह कार्य आज ही करें। गुरुजी के द्वारा बताया गया बहुत ही अच्छा कार्य है। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। हम आपके उज्जवल भविष्य की कामना करते हैं।